हॅलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Rina Biradar और आप देख रहे हो Ghar ka khana। और घर के खाने में मैं आज लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए महाराष्ट्रीयन स्टाइल takku recipe। ये takku खाने में बहुत ही चटपटा, यम्मी और इतना टेस्टी होता है कि आपके खाने का जो स्वाद है वो दुगना कर देगा। तो चलिए देर किस बात की, हम इसे बनाते हैं। तो यहाँ पे इसे बनाने के लिए मैंने लिया है दो बड़े साइज़ के आम। ये तोतापुरी आम का मैंने यूज़ किया है, ये ज़्यादा खट्टा नहीं होता। आपके पास में जो भी कच्चा आम है वो आप यूज़ कर सकते हो। तो अब हमें इसे पील कर लेना है, इसके ऊपर के कवर हटा देने हैं सबसे पहले, और इसे साफ पानी से धोने के बाद अच्छे से पोंछ लेना है। इसमें पानी ना बचे इसका ध्यान रखें, इसे अच्छे से पोंछ ले। तो यहाँ पे मैंने इसे पील कर लिया है, अच्छे से इसे पोंछ भी लिया है धोने के बाद। अब हमें इसे ग्रेट करना है। एक बड़े साइज़ का ग्रेटर हमें यूज़ करना है ताकि इसके जो लच्छे निकलेंगे वो बड़े साइज़ के हमें लगने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने बड़े साइज़ के ग्रेटर से इसे ग्रेट कर लिया है। तो मैं आपको दिखा दूँ किस तरह के लच्छे हमें चाहिए। बिल्कुल इस तरह से बड़े-बड़े साइज़ के इसके लच्छे निकलने चाहिए। तो यहाँ पे पूरी तरह से मैंने इसे ग्रेट कर लिया है। अभी अगर आपको ज़्यादा खटास पसंद नहीं है तो इसी स्टेज में इसे निचोड़ कर इसका थोड़ा सा आप जूस निकाल सकते हो, बाद में यूज़ कर सकते हो, लेकिन ये ज़्यादा खट्टा नहीं होता आम। अगर आपके पास में सिंपल वाले आम है तो इसी स्टेज में उसका जूस थोड़ा सा निकाल कर आप यूज़ कर सकते हो, ज़्यादा खट्टा नहीं बनेगा। अब मैंने यहाँ पे लिया है एक कढ़ाई और कढ़ाई में डाल दिया है थोड़ा सा ऑयल। यहाँ पे चार लौंग और एक टीस्पून मैंने लिया है मेथी दाना। अब डाल देते हैं इन दोनों चीज़ों को ऑयल में। यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगी, इस दोनों चीज़ों को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है, ना ही इसे जलने देना है और ना ही इसका कच्चापन बाकी रहना चाहिए, तभी ये takku बहुत अच्छा बनता है। याद रखें, इस स्टेज को बहुत ध्यान से देखें, इसका ब्राउन कलर आने तक ही हमें इसे फ्राई करना है। तो इसे जल्दी जल्दी हिलाते जाएं, नहीं तो ये जल्दी जल जाता है। एकदम कम गैस पे इसे, इसे अच्छे से ब्राउन कलर आने तक फ्राई करें। जैसे ही इसका ब्राउन कलर आ जाता है, इस तरह से कढ़ाई में साइड में तुरंत इसे निकालें ताकि इसकी जो पकने की प्रोसेस होती है वो तुरंत थम जाए, और इसे फटाफट एक प्लेट में निकाल लें। तो यहाँ पे मैंने इसे निकाल लिया है और ठंडा कर लिया है। अब हमें इसकी बनानी है पाउडर। तो मैंने पाउडर बनाने के लिए एक ओखली ली है। यहाँ पे ये साफ़ सुथरी ओखली होना चाहिए, नहीं तो takku जल्दी ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने इसे कूट लिया है, दरदरा इसकी पाउडर बना ली है। अब इस पाउडर को हमें डाल देना है takku के अंदर।
तो यहाँ पे मैंने पाउडर डाल दी है। इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है, इसे स्किप ना करें। अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डाल देते हैं। सबसे पहले हम डाल देते हैं आधा टेबलस्पून हल्दी पाउडर और टेस्ट के अनुसार हम डाल देते हैं रेड चिली पाउडर। तो रेड चिली पाउडर मैंने डेढ़ चम्मच का यूज़ किया है। अब हम इसमें डाल देते हैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, कलर के लिए बहुत अच्छा दिखता है फिर ये takku. तो अब इसमें डाल देते हैं तीन चम्मच, तीन से साढ़े तीन चम्मच हमें इसमें डालना होगा नमक और चार से पाँच चम्मच हम इसमें डाल देते हैं चीनी। इन दोनों चीज़ों से इसमें बहुत ही अच्छे से टेस्ट और बैलेंस बना रहेगा। तो इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर कर लेना है ताकि आम के ऊपर बहुत अच्छे से ये मसाले लग जाए। तो यहाँ पे मैंने इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे रख देते हैं साइड में। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। फिर से मैंने कढ़ाई ली है और कढ़ाई में डाल दिया है ऑयल। तो ऑयल यहाँ पे मैंने तीन चम्मच ऑयल का यूज़ किया है। अब हम इसमें डाल देते हैं राई और जीरा। तो एक चम्मच मैंने राई डाल दी है और आधा चम्मच हम डाल देते हैं जीरा। और इन दोनों चीज़ों में अब फटक से हम डाल देते हैं लहसुन। ये दरदरा कुटा हुआ लहसुन है। अब गैस की फ्लेम को हम तुरंत बंद कर देते हैं ताकि लहसुन बिल्कुल भी हमारा जले नहीं। इसी में ये बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएगा। तो गैस की फ्लेम को कर दिया है मैंने बंद। अब इसे कर लेते हैं ठंडा। और ठंडा होने के बाद अब हम इसमें डाल देते हैं। तो यहाँ पे ऑयल बहुत अच्छे से ठंडा हो चुका है। इन सारे मसालों को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इस ऑयल को हमें इसमें डाल देना है। याद रखें, गरम ऑयल इसमें ना डालें, नहीं तो takku जल्दी ख़राब हो जाता है। ये takku आठ से दस दिन आराम से चल जाता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, बिल्कुल अचार की तरह लगता है, अचार से भी कहीं गुना अच्छा लगता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करें और ये रेसिपी आपको कैसी लग रही है ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें। कहाँ से आप ये वीडियो देख रहे हो वो भी लिखें ताकि मुझे पता चले कि ये वीडियो मेरा कौन-कौन और कहाँ-कहाँ से देख रहा है। अब इसे अच्छे से हमें करना है मिक्स। इस takku को आप आठ से दस दिन तक आराम से खा सकते हो, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होगा। तो ये हमारा takku एकदम रेडी है। आप इसको खाने में अगर शामिल करोगे तो आपका जो खाना है ना वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। खिचड़ी, दाल चावल, रोटी, सब्जी के साथ में इसे आप एंजॉय कर सकते हो। बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी ये takku, ये अचार लगता है। आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई करें और ये रेसिपी ट्राई करने के बाद आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। नीचे दिए गए बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास में पहुंचे। यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें।